दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं आपके BSc second year third semester zoology का यूनिट एट से जुड़ा हुआ एक टॉपिक Gene transfer technique. तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि Gene transfer technique होता क्या है, Gene transfer technique कितने टाइप के होते हैं और जितने भी टाइप होते हैं उनको हम डिटेल से डिस्कस करेंगे। तो आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस टॉपिक से आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं और ये क्वेश्चन होते हैं लॉन्ग टाइप या फिर शॉर्ट टाइप। तो आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले हम बात करते हैं Gene transfer technique होता क्या है। It is a technique to efficiently and stably introduce foreign gene which is also called gene of interest into the genome of target cell or transferring a genome into a non-native organism and the process is called transgenesis. यानी कि कहने का मतलब है कि जो Gene transfer technique है, ये टेक्निक एक ऐसा टेक्निक है जिसमें कि हम फॉरेन जीन को या फिर जो जीन ऑफ इंटरेस्ट है उसी हम किसी दूसरे ऑर्गेनिज्म में ट्रांसफ़र करते हैं। तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं प्लांट की, तो हम क्या करेंगे कि उस फॉरेन जीन को या फिर कह सकते हैं जो जीन ऑफ इंटरेस्ट है उसे हम प्लांट में ट्रांसफ़र करते हैं। तो जो फॉरेन जीन लिया हुआ नया प्लांट है उस प्लांट को हम बोलते हैं ट्रांसजेनिक प्लांट और ये जो प्रोसेस है यह कहलाता है transgenesis. There are two methods of gene transfer in plant. पौधों में जो Gene transfer का टेक्निक है वह दो प्रकार से होता है। पहला है डायरेक्ट या फिर उसे हम बोलते हैं वेक्टरलेस Gene transfer. अब इसमें भी टू टाइप है, फर्स्ट है फिजिकल और दूसरा है केमिकल मेथड। तो फिजिकल में पहला है Particle Gun method, Electroporation और माइक्रो इंजेक्शन। वही हम बात करें केमिकल मेथड की, तो इसमें दो टेक्निक है जिसके थ्रू हम Gene transfer कर सकते हैं। पहला है लिपोसोम और दूसरा है पॉलीएथिलीन ग्लाइकोल मेथड। वही हम बात करें Gene transfer technique के दूसरे मेथड की, जो कि है इनडायरेक्ट या फिर हम कह सकते हैं वेक्टर मेडिएटेड Gene transfer. तो आइए इन दोनों मेथड के बारे में हम डिटेल से जानते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं डायरेक्ट या फिर जिसे हम वेक्टरलेस Gene transfer कहते हैं। तो इसमें क्या होता है कि इस टेक्निक में हम जब जीन को ट्रांसफ़र करते हैं तो उसके लिए हमें किसी भी वेक्टर या फिर किसी भी साधन की ज़रूरत नहीं होती, इसलिए हम इस टेक्निक को कहते हैं वेक्टरलेस Gene transfer. तो इसमें जो सबसे पहला है वो है Particle Gun method या फिर बायोलिस्टिक Gene transfer या फिर जीन गन या फिर इसे हम कहते हैं शॉर्ट गन मेथड।
तो इस डायग्राम को आप देखिएगा, आपको अच्छे से समझ में आएगा। ये डीएनए है, यानी कि जीन ऑफ इंटरेस्ट या फिर कह सकते हैं फॉरेन जीन। ये आपके गोल्ड्स के पार्टिकल्स हैं या फिर कह सकते हैं बीट्स हैं, या फिर हो सकता है कि टंगस्टन का बीट हो। इसके बाद ये गन है जिसका यूज़ करना है फॉरेन जीन को ट्रांसफ़र करने के लिए। इसके बाद ये टारगेट सेल है जिसमें कि आपको जीन को ट्रांसफ़र करना है। इसके बाद टारगेट सेल को हमें टिश्यू कल्चर कराना है, फिर उसके बाद हमें ट्रांसजेनिक प्लांट मिलेगा, फिर उसके बाद हमें आउटकम मिलेगा। तो Particle Gun में आपको करना क्या है कि जो जीन ऑफ इंटरेस्ट है आपको उसको गोल्ड के अंदर फोल्ड करना है, या फिर ऐसे भी कहा जा सकता है कि आपको जो जीन ऑफ इंटरेस्ट लिए हैं उसके ऊपर टंगस्टन या फिर गोल्ड की कोट चढ़ानी है। इसके बाद आपको क्या करना है कि इन सारे पार्टिकल को एक स्पेशल टाइप के गन के अंदर रखना है जिसे हम बोलते हैं जीन गन। अब इसके बाद आपको क्या करना है कि इस जीन गन के द्वारा टारगेट जो सेल है या टिश्यू है उसके ऊपर फायर करना है। तो इस प्रोसेस में होगा क्या कि बहुत सारे जो सेल होंगे वो डिस्ट्रॉय हो जाएंगे, लेकिन कुछ ऐसे भी सेल होंगे कि जो जीन ऑफ इंटरेस्ट है उसको इनकॉर्पोरेट कर लेंगे। तो कौन सा डिस्ट्रॉय हुआ है, कौन सा बचा हुआ है, जब आप इन सेल को कल्चर करोगे जो, जो डिस्ट्रॉय हुए हैं वो बचे रह जाएंगे और जो अपने अंदर जो जीन ऑफ इंटरेस्ट लिए हैं वो ग्रो करेंगे। तो इस तरह से कल्चर करने के बाद आपको बहुत सारे ट्रांसजेनिक प्लांट मिल जाएंगे। तो इसे हम ट्रांसजेनिक प्लांट क्यों कह रहे हैं? क्योंकि ये ऐसे प्लांट है जो कि फॉरेन जीन या फिर कह सकते हैं जीन ऑफ इंटरेस्ट को अपने अंदर रखते हैं। तो जब आपको ट्रांसजेनिक प्लांट मिल जाएगा फिर ये ग्रो करेगा और इसके बाद आपको इसका जो एक्सप्रेशन है वो दिखाई देगा। तो ये ट्रांसजेनिक प्लांट पेस्ट रेजिस्टेंस हो सकते हैं या हर्बिसाइड रेजिस्टेंस हो सकते हैं। तो आप जिस तरह का जीन ऑफ इंटरेस्ट उसमें डाले हैं उस तरह से आपको रिजल्ट मिलेगा। तो यहाँ पर आप डिटेल में डायग्राम में देख सकते हैं ये जीन ऑफ इंटरेस्ट है। अब इसको कोट कर देते हैं टंगस्टन माइक्रो पार्टिकल के अंदर। जनरली जो पार्टिकल होते हैं उनका साइज होता है one two three micron metre. तो जब जीन ऑफ इंटरेस्ट जो पार्टिकल है उसके ऊपर कोट हो जाए तब उसके बाद आपको क्या करना है, the coated beads are then attach to the end of the plastic bullet. तो याद रखिएगा इसमें दो तरह के कैरियर होते हैं, एक होता है प्लास्टिक बुलेट जिसे हम माइक्रो कैरियर बोलते हैं और उसके अंदर जो पाया जाने वाला जीन ऑफ इंटरेस्ट है वो कहलाता है माइक्रो कैरियर। तो जब आपका बुलेट तैयार हो जाता है तो आपको क्या करना है कि इस बुलेट को जो जीन गन है उसके अंदर लोड करना है। इसके बाद यहाँ पर ट्रिगर होता है। तो जब हम ट्रिगर को दबाते हैं तो होता क्या है कि जो इसके अंदर कोटेड जीन है वो बहुत तेज़ी से आता है बुलेट के साथ, और यहाँ पर जो टारगेट साइट है जहाँ पर हम टारगेट सेल को रखते हैं उस टारगेट सेल पर आकर आसानी से उसके अंदर इनकॉर्पोरेट हो जाता है जीन ऑफ इंटरेस्ट। अब इस तरह से हमें मिल जाता है टारगेट सेल जो कि जीन ऑफ इंटरेस्ट रखे हुए है। अब इसको हम क्या करते हैं, कल्चर कराते हैं। तो आपको बता दें कि इस मेथड में जनरली आपको प्रोटोप्लास्ट नहीं चाहिए होते हैं, यानी कि ऐसे सेल नहीं चाहिए होते जिसमें कि सेल वॉल नहीं होता, और जिसमें सेल वॉल नहीं होता उसे हम बोलते हैं प्रोटोप्लास्ट सेल। हालांकि इसमें यह भी देखा गया है कि जो आपका जीन ऑफ इंटरेस्ट लिया हुआ गन है, आप डायरेक्ट जाकर उस प्लांट पर फायर कर सकते हो। तो इस तरह से देखा जाए कि इस टेक्निक का जो यूज़ है वो successfully soybean, cotton, sugar cane, papaya, sunflower, rice, maize, wheat, tobacco, इन सभी पर किया गया है। चलते हैं फिजिकल के सेकेंड टाइप की ओर, जो कि है Electroporation. तो इसमें सबसे पहले हम बात करते हैं प्रोटोप्लास्ट की। तो प्रोटोप्लास्ट क्या होंगे? ऐसे प्लांट सेल जिसमें कि सेल वॉल नहीं होता, यानी कि हम उसके सेल वॉल को रिमूव कर देते हैं तो बचता है जो, उसे हम बोलते हैं प्रोटोप्लास्ट। तो जनरली जो प्रोटोप्लास्ट सेल होते हैं उनमें फॉरेन डीएनए या जीन ऑफ इंटरेस्ट इनकारपोरेट करना आसान होता है। तो इस प्रोसेस में सबसे पहले हमें ज़रूरत होती है प्रोटोप्लास्ट की। तो इसके लिए करना क्या है कि यहाँ पर कल्चर सेल है, यानी कि ऐसे सेल है जो कि प्रोटोप्लास्ट है, यानी कि उनमें सेल वॉल नहीं है, और ये है आपका जीन ऑफ इंटरेस्ट। अब इसमें आपको करना क्या है कि जीन ऑफ इंटरेस्ट और ये जो प्रोटोप्लास्ट सेल है इनको एक सोल्यूशन में रखते हैं और यहाँ पर इलेक्ट्रिक करंट अप्लाई करते हैं। तो यहाँ पर जब आप इलेक्ट्रिक करंट अप्लाई कर देते हो तो इससे होता क्या है कि जो प्रोटोप्लास्ट सेल है उसमें होल बन जाते हैं और इस होल के थ्रू जो जीन ऑफ इंटरेस्ट है वह सेल के अंदर इंटर कर जाता है। और इस तरह से धीरे-धीरे यह क्या करता है कि डीएनए न्यूक्लियस में इंटर कर जाता है और जीन के साथ इनकारपोरेट कर जाता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इलेक्ट्रिक करंट के पहले आप देख सकते हैं कि ये जो सेल है इसके बाहर ग्रीन कलर के फॉरेन जीन या फिर जीन ऑफ इंटरेस्ट है। अब जब आप क्या करते हो कि इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करते हो तो होता क्या है कि इस सेल में पोर जनरेट हो जाते हैं, बन जाते हैं, ठीक है। तो जो जीन ऑफ इंटरेस्ट है वह इस सेल के अंदर इंटर कर जाते हैं और जब आप इलेक्ट्रिक करंट हटाते हो तो जो पोर होते हैं वो वापस फिर से बंद हो जाते हैं और इस तरह से जो जीन ऑफ इंटरेस्ट है वो इंटर किया होता है वह क्या करता है कि प्लांट के न्यूक्लियस में जो जीन है उसके साथ मिल जाता है, यानी कि इंटीग्रेट हो जाता है। तो यहाँ पर आप एक चीज़ याद रखिएगा, इस कल्चर सेल में आप बहुत सारे सेल रखे होंगे तो उसमें एक्चुअली होता क्या है, जब आप हाई वोल्टेज पास करते हो तो कुछ सेल तो सर्वाइव कर जाते हैं और कुछ सेल क्या होते हैं, डेड हो जाते हैं। तो जो डेड हो गए सेल है उनको आप वैसे ही जैसे पीछे आपने देखा था कि हम उसको निकाल देते हैं, तो यहाँ निकाल देते हैं और जिस सेल में डीएनए इनकारपोरेट हो गया है उसे हम कल्चर करते हैं और कल्चर करके फिर से प्लांट को प्राप्त करते हैं। यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ और बता दूँ, इसका एडवांटेज क्या है।
इस Electroporation का हम यूज़ कब करते हैं? तो होता क्या है कि कुछ जो प्लांट होते हैं वो पेग वाले सोल्यूशन के लिए सेंसिटिव होते हैं, यानी कि वो पेग सोल्यूशन में इनमें क्या होता है कि जीन को हम इनकारपोरेट नहीं कर पाते। तो इस कंडीशन में हम क्या करते हैं कि Electroporation का यूज़ करते हैं। तो पेग क्या है इसके बारे में मैं आपको अलग से वीडियो में बताऊंगा, क्योंकि केमिकल मेथड में हमें इसके बारे में डिटेल से पढ़ना है। तो बस आप यहाँ पर इतना याद रखिए कि जो सेल पेग के लिए सेंसिटिव है उनके लिए हम Electroporation मेथड का यूज़ करते हैं। अब Electroporation के बाद है थर्ड माइक्रो इंजेक्शन, बहुत इंपॉर्टेंट है और एग्ज़ाम में आपके ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इस टॉपिक को हम सेकंड पार्ट में डिस्कस करेंगे। तो आपको आज का ये पार्ट कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा, और कोई भी डाउट हो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।